Hello everyone, welcome to my YouTube channel. I am Abhishek Gaurav from IIT BHU। तो हमने पिछले वीडियो में SLAVE DYNASTY को डिस्कस कर लिया, उससे रिलेटेड जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे उसे हमने डिस्कस कर लिया है। अब इस वीडियो में हम SLAVE DYNASTY से रिलेटेड कुछ एमसीक्यूज देखेंगे जो, जो मतलब प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस होंगे, लाइक स्टेट पीसीएस वगैरह में कहीं पूछे गए हैं, यूपीएससी में कहीं पूछे गए हैं। तो उन सभी क्वेश्चंस को हम डिस्कस करेंगे इसमें, और मैं कोशिश करूंगा सबको एक्सप्लेन करने की, ताकि आपको कोई, अगर आपने पिछले वीडियो को देखा है और इस वीडियो को देखोगे तो कोई डाउट ना रहे, मतलब मैक्सिमम कॉन्सेप्ट आपका क्लियर हो जाए। तो अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, और अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। अभी इसे स्टार्ट करते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, what is Adhai Din Ka Jhopda. तो अब इसको पहले आप एक बार करना क्या कि आप वीडियो को पॉज करना पहले और खुद से क्वेश्चन ट्राई करने की कोशिश करना, उसके बाद फिर मैं, अ, सॉल्यूशन तो बता ही रहा हूँ, लेकिन एक बार खुद से आप ट्राई करने की कोशिश करना। तो क्वेश्चन है what is Adhai Din Ka Jhopda. अब Adhai Din Ka Jhopda क्या है? ऑप्शन में है मॉस्क, टेम्पल, सेंट हट या फिर टावर। तो Adhai Din Ka Jhopda हमने दो मस्जिद के बारे में बात करी थी। अब इसको देखते हैं पहले, इसका करेक्ट ऑप्शन तो यही होगा, मॉस्क होगा, मस्जिद है। तो अब इसका, इसका सॉल्यूशन देखते हैं पहले। तो सबसे पहले इसे बनवाया किसने था Adhai Din Ka Jhopda को? कुतुबुद्दीन ऐबक ने बनवाया था। कुतुबुद्दीन ऐबक ने Adhai Din Ka Jhopda बनवाया। ये Adhai Din Ka Jhopda है कहाँ? अजमेर में। तो अजमेर में कुतुबुद्दीन ऐबक ने Adhai Din Ka Jhopda बनवाया। साथ ही साथ हम ये भी देख लेते हैं कुतुबुद्दीन ऐबक ने और क्या बनवाया था। कुतुबुद्दीन ऐबक ने कुव्वत उल इस्लाम मस्जिद बनवाया था। तो आपको ये ध्यान रखना है, कुव्वत उल इस्लाम मस्जिद और Adhai Din Ka Jhopda, ये दोनों कुतुबुद्दीन ऐबक ने बनाया। कुव्वत उल इस्लाम मस्जिद है कहाँ? तो ये दिल्ली में है, तो इसे आपको ध्यान रखना है। तो फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, मॉस्क यानी मस्जिद। नेक्स्ट क्वेश्चन है who was the founder of slave dynasty. तो अब आप वीडियो को पॉज करके इसका आंसर दे, अब मैं बताता हूँ इसका आंसर। तो इसका ऑप्शन क्या क्या है? पहला इल्तुतमिश, सेकंड अलाउद्दीन खिलजी, थर्ड बलबन और फोर्थ कुतुबुद्दीन ऐबक। तो इसका करेक्ट ऑप्शन डी होगा, कुतुबुद्दीन ऐबक। अब इसको देखते हैं एक बार। तो बेसिकली SLAVE DYNASTY यानी delhi sultanate का फर्स्ट डायनेस्टी जो था वो SLAVE DYNASTY ही था। अब SLAVE DYNASTY चला कब से कब तक? 1206 से लेके 1290 तक। और कुतुबुद्दीन ऐबक ने SLAVE DYNASTY की स्थापना करी कब? 1206 में। तो कुतुबुद्दीन ऐबक का कार्यकाल कब से कब तक रहा? कुतुबुद्दीन ऐबक 1206 से लेके 1210 तक कुतुबुद्दीन ऐबक ने रूल किया यहाँ पे। एक चीज आपको ध्यान रखना है, कुतुबुद्दीन ऐबक का कैपिटल दिल्ली ना हो कि लाहौर में ही था। तो कुतुबुद्दीन ऐबक का कैपिटल कहाँ होगा? तो वो लाहौर में था।
अब यहाँ पे जैसे पूछा गया who was the founder of slave dynasty, तो इसका आंसर कुतुबुद्दीन ऐबक हो गया। इसी तरह अगर पूछा जाता who was the founder of Delhi Sultanate, तो उसका आंसर भी कुतुबुद्दीन ऐबक ही होता। लेकिन अगर क्वेश्चन आपसे पूछे who was the first sultan of Delhi Sultanate, यानी delhi sultanate का या फिर दिल्ली का पहला सुल्तान कौन था, अगर ये पूछा जाए तो उसका आंसर इल्तुतमिश होगा। क्यों? क्योंकि कुतुबुद्दीन ऐबक ने कभी भी सुल्तान की उपाधि धारण नहीं करी, इसीलिए इसे मतलब पहला सुल्तान जो माना जाता है वो इल्तुतमिश को माना जाता है। लेकिन फाउंडर अगर आपसे पूछे who was the first ruler of slave dynasty, तो उसका आंसर भी कुतुबुद्दीन ऐबक ही होगा। Who was the founder of slave dynasty, तो उसका आंसर भी कुतुबुद्दीन ऐबक ही होगा। अगर क्वेश्चन पूछे who was the founder of Delhi Sultanate, तो उसका आंसर भी कुतुबुद्दीन ऐबक ही होगा। लेकिन अगर पूछे who was first sultan of Delhi, तो उसका आंसर आपके मतलब आपके लिए इल्तुतमिश हो जाएगा। तो इस बात का आप ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। Who among the following did not contribute to building the famous Qutub Minar? तो इसमें पूछ रहा है कि कुतुब मीनार बनाने में इन सब में से किनका कंट्रीब्यूशन नहीं रहा, यानी किन्होंने अपना योगदान नहीं दिया। तो इसमें ऑप्शन है A Qutbuddin Aibak, B Iltutmish, third Ghiyasuddin Tughlaq and fourth Firoz Shah Tughlaq. तो इसका करेक्ट ऑप्शन आप एक बार पॉज करके सोच ले, मैं बताता हूँ अब। इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा सी गियासुद्दीन तुगलक। तो कुतुब मीनार के बारे में भी बात करते हैं। अब बेसिकली कुतुब मीनार जो है वो 5 स्टोरी बिल्डिंग है अभी के टाइम पे, लेकिन जब ये बनाया गया था तब उस टाइम इसमें 4 ही फ्लोर था। तो लाइक एक फ्लोर, मतलब सॉरी यहाँ पे बनाते हैं एक बार, एक फ्लोर, दो फ्लोर, तीन फ्लोर और 4 फ्लोर पहले ये था। तो बेसिकली जो फर्स्ट फ्लोर और जो बेसमेंट है वो मतलब निर्माण कार्य स्टार्ट किया गया था कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा। निर्माण कार्य और फर्स्ट फ्लोर की बात करें तो वो कुतुबुद्दीन ऐबक ने बनवाया। बाकी second floor, third floor and fourth floor ये बनवाया गया था इल्तुतमिश के द्वारा। तो क्वेश्चन में क्या पूछेगा, मतलब जैसे यहाँ पे पूछा गया तो पहले तो कुतुबुद्दीन ऐबक ने फर्स्ट फ्लोर का निर्माण करवाया, बाकी जो निर्माण कार्य था इसका second, third and fourth floor वो इल्तुतमिश ने कंप्लीट करवाया। बट अब होता क्या है कि यहाँ पे बिजली गिरने के कारण, लाइटनिंग के कारण इसका फोर्थ फ्लोर जो होता है वो डैमेज हो जाता है। अब यहाँ पे फिरोज शाह तुगलक पिक्चर में आते हैं। तो फिरोज शाह तुगलक ने किया क्या कि ये फोर्थ फ्लोर तो उन्होंने बनवाया ही, साथ ही साथ यहाँ पे एक फ्लोर और ऐड करवाया, फिफ्थ फ्लोर भी बनवा दिया उन्होंने। तो अभी के कुतुब मीनार को अगर आप देखोगे तो उसमें 5 फ्लोर है। तो अब यहाँ पे क्या हो गया, फर्स्ट फ्लोर कुतुबुद्दीन ऐबक ने बनवाया, second, third and fourth Iltutmish ने बनवाया, जबकि फोर्थ फ्लोर जो था वो बिजली गिरने के कारण वो डैमेज हो जाता है। तो फोर्थ और फिफ्थ फ्लोर जो होता है वो बाद में फिरोज शाह तुगलक ने बनवाया। तो यहाँ पे 3 रूलर्स का योगदान रहा, कुतुबुद्दीन ऐबक, इल्तुतमिश और फिरोज शाह तुगलक का। अब जो नहीं रहा योगदान वो गियासुद्दीन तुगलक का है, तो यहाँ पे ऑप्शन सी हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है the capital of Qutbuddin Aibak was, तो इसको तो मैंने पहले ही बता दिया, कुतुबुद्दीन ऐबक का कैपिटल लाहौर में ही था, इसने अपने कैपिटल को दिल्ली में शिफ्ट नहीं किया, तो ये बात ध्यान रखना है। इसका कैपिटल कुतुबुद्दीन ऐबक का कैपिटल लाहौर में ही था, तो इसका करेक्ट ऑप्शन ए हो जाएगा। Which sultan of Delhi Sultanate is known as Lakh Baksh, तो इसका ऑप्शन है A Iltutmish, B Balban, C Muhammad bin Tughlaq and third या सॉरी डी कुतुबुद्दीन ऐबक। तो इसको आप ट्राई करें। अब इसको बेसिकली मैं बताता हूँ, तो लाख बख्श कहा जाता है कुतुबुद्दीन ऐबक को, यानी इसका करेक्ट ऑप्शन डी होगा। लाख बख्श कहा जाता है कुतुबुद्दीन ऐबक को, ऐसा क्यों? लाख बख्श का मतलब होता है लाखों रुपए दान करने वाला, तो ये कुतुबुद्दीन ऐबक जो था वो लाखों रुपए दान किया करता था, तो इसीलिए इसे लाख बख्श कहा जाता है। इसे कुरान ख्वां भी कहा जाता है। कुरान ख्वां मतलब होता है वन हु रिसाइट्स कुरान, यानी ये बचपन में कुरान को बहुत ही मेलोडियस टोन में गाया करता था कुतुबुद्दीन ऐबक, इसीलिए इसे कुरान ख्वां भी कहा जाता है। फिर लाख बख्श भी इसे कहा जाता है, तो ये बात आप ध्यान रखेंगे। लाख बख्श किसको कहा जाता है? कुतुबुद्दीन ऐबक को, तो करेक्ट ऑप्शन ऑप्शन डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है who among the following established Delhi as the capital of sultanate, तो ये मैंने आपको बताया, इसका ऑप्शन तो आप इजीली बता दोगे अब। A Qutbuddin Aibak, B Iltutmish, C Razia Sultan, D Muhammad Ghori, sorry Muizuddin Ghori दिया हुआ है। तो इसका करेक्ट ऑप्शन तो बेसिकली यहाँ पे sorry who establish Delhi as a capital of sultanate, तो इल्तुतमिश इसका आंसर हो जाएगा। क्यों? क्योंकि कुतुबुद्दीन ऐबक का कैपिटल तो लाहौर में ही था। अब इल्तुतमिश जब रूलर बनता है तो इसे लाहौर से दिल्ली शिफ्ट करता है कैपिटल को, तो इसका करेक्ट ऑप्शन बी हो जाएगा इल्तुतमिश। नेक्स्ट क्वेश्चन है how did Sultan Qutbuddin Aibak die, यानी सुल्तान कुतुबुद्दीन ऐबक जो थे उनकी मृत्यु कैसे हुई। ये एक मोस्ट मतलब बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये पूछा जाता है रेगुलरली, कहीं ना कहीं आ जाता है, तो इसे आप ध्यान रखेंगे। कुतुबुद्दीन ऐबक की मौत कैसे हुई, तो मैंने आपको बताया था ये चौगान खेलते वक्त, चौगान जो कि मॉडर्न पोलो से रिजेंबल करता है, यानी मॉडर्न पोलो की तरह ही ये गेम था, तो चौगान खेलते वक्त ये घोड़े से गिर जाते हैं और घोड़े से गिरने के कारण इनकी मृत्यु हो जाती है, तो इसका करेक्ट ऑप्शन डी हो जाएगा। He died from a fall from his horse while playing Chaugan, यानी चौगान खेलते वक्त ये अपने घोड़े से गिरते हैं और इस तरह उनकी मृत्यु हो जाती है। फिर मैंने ये भी बताया था कि इनका जो टॉम्ब है वो लाहौर में बनाया गया, मतलब लाहौर में इन्हें दफनाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है who was the first sultan of Delhi who introduced regular coins and declare Delhi the capital of his empire, यानी क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि वो पहला सुल्तान कौन था दिल्ली का जिसने रेगुलर कॉइन चलाया, रेगुलर कॉइन को इंट्रोड्यूस किया और दिल्ली को अपने कैपिटल के तौर पे इस्टेब्लिश किया, डिक्लेयर किया। तो अब ये तो मैंने आपको बता ही दिया। बेसिकली अब हुआ क्या था, लाहौर कैपिटल था कुतुबुद्दीन ऐबक के टाइम में। जब इल्तुतमिश रूलर बनते हैं तो इल्तुतमिश लाहौर से दिल्ली में शिफ्ट करते हैं अपनी कैपिटल को, दिल्ली में शिफ्ट किया इन्होंने अपने कैपिटल को, और इन्होंने रेगुलर कॉइन भी चलाया। और इनके टाइम में मतलब इल्तुतमिश के टाइम में दो कॉइन था, टंका और जीतल।
टंका सिल्वर का कॉइन था एंड जीतल कॉपर का कॉइन था। तो ये दो दो कॉइन भी इन्होंने चलाया। तो ये क्वेश्चन बेसिकली पूछा जाता है टंका और जीतल किसके टाइम में था? तो ये इल्तुतमिश के टाइम में था। इल्तुतमिश ने टंका और जीतल कॉइन को चलाया था और इन्होंने प्योर अरेबिक कॉइन्स को मतलब इंट्रोड्यूस किया था यहाँ पे। तो ये भी आपको ध्यान रखना है। तो इसका करेक्ट ऑप्शन इल्तुतमिश बी हो जाएगा। Who was the first sultan of Delhi who introduced regular coin? तो रेगुलर कॉइन तो इन्होंने ही यानी इल्तुतमिश ने इंट्रोड्यूस किया था और दिल्ली को अपने कैपिटल के तौर पे डिक्लेयर किया था। ये इल्तुतमिश हो जाएंगे, करेक्ट ऑप्शन बी हो जाएगा इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन है who of the following was the first women ruler of medieval India? यानी मेडाइवल इंडिया में पहली मुस्लिम महिला, मतलब मुस्लिम तो थी ही, प्लस पहली महिला रूलर कौन थी? तो ये मैंने आपको बताया रजिया सुल्तान, करेक्ट ऑप्शन इसका ये हो जाएगा। रजिया सुल्तान बेसिकली पहली मुस्लिम महिला थी जिन्होंने दिल्ली पे रूल किया, मेडाइवल इंडिया में रूल किया। और delhi sultanate पे मतलब दिल्ली पे रूल करने वाली ये एकमात्र महिला रूलर होती हैं रजिया सुल्तान। तो ये भी आपको ध्यान रखना है, Razia Sultan correct option A हो जाएंगे इसमें। अब रजिया सुल्तान का अगर कार्यकाल देखें तो रजिया सुल्तान 1236 से लेकर 1240 तक इन्होंने रूल किया था। इनकी मृत्यु कैसे होती है? तो बेसिकली हरियाणा में कैथल नाम की एक जगह होती है और वहीं पे 1240 में इन्हें ये एक कॉन्स्पिरेसी का शिकार बन जाती हैं, जिसमें इन्हें और मतलब मलिक अल्तुनिया जो इनके हस्बैंड होते हैं जिनसे इनकी शादी होती है, उन दोनों को मार दिया जाता है। तो ये भी आपको ध्यान रखना है यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है who was called slave of slave, यानी गुलामों का गुलाम किन्हें कहा गया है? तो इसके बारे में भी हमने देख लिया वीडियो में वैसे तो, लेकिन फिर भी ऑप्शन है इसमें Muhammad Ghori, B Qutbuddin Aibak, C Balban and D Iltutmish. तो बेसिकली अब देखते हैं यहाँ पे मोहम्मद गौरी, मोहम्मद गौरी के गुलाम कुतुबुद्दीन ऐबक होते हैं और कुतुबुद्दीन ऐबक के गुलाम होते हैं इल्तुतमिश। तो यहाँ पे गुलामों का गुलाम यानी कुतुबुद्दीन ऐबक मोहम्मद गौरी, गौरी के गुलाम तो हैं ही, लेकिन इनका गुलामों का गुलाम कौन हुआ? इल्तुतमिश हुआ। तो इसीलिए इल्तुतमिश को गुलामों का गुलाम कहा जाता है, यानी स्लेव ऑफ ए स्लेव कहा जाता है। तो डी करेक्ट ऑप्शन इसका हो जाएगा इल्तुतमिश। नेक्स्ट क्वेश्चन है which Del which sultan of Delhi was a contemporary to Mongol leader Genghis Khan. तो चंगेज खान के बारे में भी मैंने जिक्र किया था। अब इसका ऑप्शन है A Iltutmish, B Razia Sultan, C Balban, D Alauddin Khilji. तो अगर आपने वीडियो देखा होगा तो आपको यहाँ पे ए इल्तुतमिश होंगे इसका आंसर। तो इसके बारे में भी मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ। तो बेसिकली इल्तुतमिश के टाइम में ही मंगोल लीडर जो चंगेज खान था वो आता है। अब आता क्यों है? ख्वारिज्म के एक रूलर होते हैं, मतलब ख्वारिज्म का प्रिंस होता है, शहजादा होता है मंगबर्नी, जलालुद्दीन मंगबर्नी। अब जलालुद्दीन मंगबर्नी जलालुद्दीन मंगबर्नी जो होता है वो चंगेज खां के भाई की हत्या करके भाग रहा होता है, छिप रहा होता है। और ये मंगबर्नी आता है इल्तुतमिश के पास। इल्तुतमिश से कहता है कि मैं चंगेज खान से भाग रहा हूँ, मुझे शरण दो, तुम रहने की जगह दो, वरना ये चंगेज खान मुझे मार देगा। लेकिन इल्तुतमिश को पता था ये चंगेज खान या फिर जो मंगोल लीडर्स हैं वो बहुत ही ज़्यादा क्रूर होते हैं, इसलिए इसने मना कर दिया, बोला कि नहीं मैं आपको शरण नहीं दूंगा, आप यहाँ से चले जाओ। तो वो चला जाता है और फिर यहाँ से चंगेज खान जो होता है वो भी मतलब चंगेज खान का खतरा भी टल जाता है। तो चंगेज खान किसके टाइम में आया था? इल्तुतमिश के टाइम में आया था। किसके लिए आया था? मंगबर्नी को पकड़ने के लिए आया था, मंगबर्नी को मार रहा था, ढूंढ मतलब मंगबर्नी को ढूंढ रहा था मारने के लिए, तो वो इसलिए आया। तो इसका करेक्ट ऑप्शन ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in whose reign Mongols were seen on the bank of rivers in bank of Indus river for the first time. यानी पहली बार इंडस रिवर तक पहुंचने वाले, मतलब इंडस रिवर पे देखे जाने वाले मंगोल्स किसके टाइम में आए थे? मतलब इससे पहले इंडस रिवर तक मंगोल्स कभी पहुंचे ही नहीं थे, ये पहली बार था जब मंगोल्स हो गए वो सिंधु रिवर तक पहुंच चुके थे। तो ये आए थे किसके टाइम में? अभी हमने पिछले स्लाइड में ही देखा, इल्तुतमिश के टाइम में। तो इसका करेक्ट ऑप्शन बी हो जाएगा, Iltutmish. Next question, Iltutmish appointed he sorry Iltutmish appointed his first Subedar in Bihar to. तो मतलब पूछा जा रहा है कि इल्तुतमिश ने पहली सूबेदारी बिहार में किसको दी, मतलब बिहार में पहला सूबेदार किसे नियुक्त किया? इसका ऑप्शन है एवज A, B Nasiruddin Mahmud, C Ali Mardan और डी मलिक जानी। तो अगर आपने वीडियो देखा होगा तो यहाँ पे डी करेक्ट ऑप्शन है मल, मलिक जानी। तो बेसिकली मैंने उसमें एक्सप्लेन किया था, बट एक बार फिर से बता देता हूँ, 1225 में यहाँ पे हिस्मद हिसमुद्दीन आवाज होते हैं, मतलब बंगाल के सूबेदार। अब इन्हें हरा के इल्तुतमिश, मतलब बेसिकली होता क्या है कि जब इल्तुतमिश रूलर बनता है तो उसी टाइम पे हिस्मुद्दीन वगैरह जो होते हैं वो बंगाल को ऑटोक्रेटिक, मतलब अपने बोलते हैं कि बंगाल को एक बेसिकली इन सभी के अंडर ना करके अपने आप को एक नया रूलर, मतलब नया आ, क्या बोल सकते हैं उसको, लाइक अपने आप को मतलब इंडिपेंडेंट स्टेट घोषित कर देते हैं और वहाँ पे वो कब्जा कर लेते हैं। लेकिन ये करता क्या है कि 1225 में हिस्मुद्दीन आवाज पर अटैक करता है और हिस्मुद्दीन आवाज जो होता है वो सरेंडर कर देता है और इसके बाद बंगाल पे इनका कंट्रोल आ जाता है। तो बंगाल या फिर बिहार में ही था, मतलब बिहार पहले बंगाल में ही था, तो अब यहाँ पे कंट्रोल करने के बाद बिहार का जो सूबेदार होता है वो मलिक जानी को नियुक्त किया जाता है इल्तुतमिश के द्वारा। तो इसका करेक्ट ऑप्शन डी हो जाएगा।
अब नेक्स्ट क्वेश्चन है the original name of Genghis Khan was, यानी चंगेज खान का ओरिजिनल नेम क्या था? तो ये भी मैंने आपको बताया था, क्वेश्चन में पूछा जाता है। तो इसका करेक्ट ऑप्शन सी होगा तेमुचिन या तेमुजिन, ये इसका ओरिजिनल नेम था चंगेज खान का। नेक्स्ट क्वेश्चन है the full name of Sultan of Delhi Balban, मतलब बलबन का यहाँ पे कॉमा होगा, बलबन का पूरा नाम क्या था? तो बलबन का पूरा नाम तो आपको याद ही होगा, ये भी मतलब, अ, स्टेट पीसीएस में पूछे गए हैं सब क्वेश्चंस। तो ग्यासुद्दीन बलबन इसका नाम था, पूरा नाम, तो इसका करेक्ट ऑप्शन सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है who was behind the dethroning of Razia Begum. तो अब रजिया सुल्तान के बारे में जब हम पढ़ रहे थे तब भी हमने देखा था टुर्क्स यानी टर्क, टर्क्स जो होते हैं वो इनको डिथ्रोन करने में मतलब अहम भूमिका निभाते हैं। लाइक जो तुर्कान चहलगानी था, तुर्कान चहलगान या फिर दल चलीसा भी जिसे कहा जाता है, तो इसमें बेसिकली टर्क्स वॉरलॉर्ड्स या टर्क्स नोबल ही मौजूद थे। तो इन्होंने मतलब ये जो तुर्कान चहलगान या फिर दल चलीसा था वो इन्हें डिथ्रोन करने में एक अहम भूमिका निभाती है। और बाकी के जो आसपास के तुर्क सरदार वगैरह थे वो भी मतलब रजिया बेगम को हटाने में एक अहम भूमिका निभाते हैं। तो ये इसका करेक्ट ऑप्शन सी हो जाएगा, टर्क्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है after consolidating his power Balban assumed the grand title of. तो अब यहाँ से पूछा जा रहा है कि अपने पावर को कंसोलिडेट करने के बाद बलबन ने कौन सा टाइटल मतलब अब एज्यूम किया, रखा अपने आप को, कौन सा टाइटल दिया, कौन सा उपाधि दिया। इसमें ऑप्शन है तूती ए हिंद, दूसरा है कैसर ए हिंद, थर्ड जिल्ले इलाही एंड फोर्थ दीन इलाही। तो इसका करेक्ट ऑप्शन अगर आपने पढ़ा होगा तो करेक्ट ऑप्शन इसका सी होगा, जिल्ले इलाही होगा। जिल्ले इलाही मतलब होता है रिफ्लेक्शन ऑफ गॉड या फिर इमेज ऑफ गॉड। तो ये मतलब जो बलबन था वो ऐसा बताता था कि वो जो रूलर जो भी मतलब चुने जाते हैं वो गॉड के द्वारा चुने जाते हैं और मतलब ये गॉड के रिफ्लेक्शन होते हैं, इमेज होते हैं। लाइक ऊपर भगवान है तो नीचे उनका रिफ्लेक्शन इमेज के तौर पे सुल्तान हो गया, मतलब रूलर हो गया। तो इस तरह इसने अपने आप को जिल्ले इलाही कहा। तो इसका करेक्ट ऑप्शन सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है which sultan of Delhi said to have followed the policy of blood and iron, यानी ब्लड एंड आयरन का पॉलिसी किसने फॉलो किया? तो ये भी बलबन ही था, तो इसका करेक्ट ऑप्शन बी हो जाएगा। अब ब्लड एंड आयरन पॉलिसी में क्या था कि जहां भी जाता था अटैक करना है, सबसे पहले तो अटैक करने के बाद लोगों को मारना है, मतलब लोगों को मारा जाए और बच्चे और जो स्त्रियां हो गई उन्हें स्लेव के तौर पे बना, मतलब ये कर लिया जाता था, स्लेव के तौर पे गुलाम बना लिया जाता था। तो ये था ब्लड एंड आयरन पॉलिसी। ये किसने मतलब फॉलो किया था? बलबन ने फॉलो किया था। तो इसका करेक्ट ऑप्शन बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है which one of the following statement is not true about Balban, यानी बलबन के लिए कौन सा स्टेटमेंट ट्रू नहीं है। अब इसमें देखते हैं, ऑप्शन देखते हैं। पहला, ही propounded the theory of नियाबत खुदाई। तो ये हमने देखा था कि बलबन जो था वो ये इस थ्योरी को प्रोपाउंड किया था बलबन ने। लाइक वो खुद को मतलब नियाबत खुदाई का मतलब होता है रिप्रेजेंटेटिव ऑफ गॉड।
तो उसने ऐसा बताया लोगों को कि ये जो रूलर होते हैं, जो सुल्तान होते हैं, वो गॉड के रिप्रेजेंटेटिव हैं। लाइक गॉड ने उन्हें चुन के भेजा है उनको खुद को गॉड को रिप्रेजेंट करने के लिए, और उसे नियाबत खुदाई कहा जाता है। तो ये तो सही है, लेकिन पूछ रहा है कि कौन सा सही नहीं है बलबन को लेके। दूसरा क्वेश्चन है, ही इंट्रोड्यूस द इक्तदारी सिस्टम। अब इसको हम ले, इस, इसका करेक्ट ऑप्शन तो वैसे वही होगा, लेकिन इसके बारे में बात करते हैं तो इक्तदारी सिस्टम तो बलबन ने इंट्रोड्यूस नहीं किया था। इक्तदारी सिस्टम इल्तुतमिश, इल्तुतमिश ने इंट्रोड्यूस किया था। तो ये ऑप्शन का मतलब यहाँ पे नॉट ट्रू पूछ रहा है, तो ये ऑप्शन गलत है बलबन को लेके, इसीलिए इसका करेक्ट ऑप्शन जो हो जाएगा वो बी हो जाएगा। लेकिन बाकी के ऑप्शन को भी हम देख लेते हैं एक बार। He eliminated the power of Turkan Chahalgani. तो जैसा कि मैंने आपको बताया था कि बलबन खुद तुर्कान चहलगानी का एक मतलब, अ, मेंबर था। तो जैसे ही वो गद्दी पे बैठता है तो उसे लगता है कि अगर मैं यहाँ तक पहुँच रहा हूँ तो बाकी के तुर्कान चहलगानी के जो लोग हैं या फिर दल चालीसा के जो लोग हैं वो भी तो कभी मुझे मार के यहाँ गद्दी पे बैठ सकते हैं। इसीलिए सबसे पहले इसने क्या किया, आते ही तुर्कान चहलगानी को ख़त्म किया, उसको ख़त्म किया। तो इसने तुर्कान चहलगानी के पावर को एलिमिनेट किया, तो ये बलबन को लेके सही हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, he quelled down the revolt of Bengal. अब बलबन के टाइम में बस एक ही रिवॉल्ट हुआ था बंगाल, मतलब बंगाल में मात्र एक ही रिवॉल्ट हुआ था, जो, अ, मतलब तुगरिल, तुगरिल खान के द्वारा हुआ था 1279 में, मतलब 1289 में। तो ये भी सही है, मतलब he quelled down the revolt of Bengal, Bengal की रिवॉल्ट को इसने शांत करी। तो ये भी, ये भी, ये ऑप्शन भी बलबन को लेके सही है, लेकिन ये नॉट ट्रू पूछ रहा था तो इसका करेक्ट ऑप्शन बी हो जाएगा, तो बी इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who among the following introduce the famous Persian festival Nowruz in India. तो इसके बारे में भी हमने बात करी थी, नौरोज को बलबन ने इंट्रोड्यूस किया था, तो इसका करेक्ट ऑप्शन ए बी, मतलब सॉरी ए बलबन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, given below are two statement, यानी दो स्टेटमेंट दिए हुए, वन लेवल एज असर्शन, एक असर्शन दिया हुआ है मतलब कथन हो गया हिंदी में, और दूसरा रीजन है, रीजन मतलब कि उसका क्या कारण है। अब पहला असर्शन यानी कथन क्या है, Balban made his government firm, stable and centralised all authority in his hand. तो ये ट्रू है। अब बलबन बेसिकली ऑटोक्रेटिक रूलर था, वो मतलब दूसरे के इन्फ्लुएंस को मानने वाला नहीं था, मतलब जो भी डिसीजन है वो खुद लेना चाहता था, मतलब फर्म बनाया उसने, स्टेबल बनाया, सेंट्रलाइज बनाया, मतलब जो भी डिसीजन लेने की पावर हो वो सेंट्रल पावर ही हो, मतलब बलबन के पास ही हो, मेन अथॉरिटी उसी के पास होना चाहिए। लाइक उसने, अ, निया-, नियाबत खुदाई ये किया, फिर जिल्ले इलाही वगैरह मतलब, अ, कहा अपने आप को, तो इसका मतलब यही तो हुआ कि सर्वोपरि वही है, बलबन ही सर्वोपरि है, तो जो भी डिसीजन होगा वो बलबन ही लेगा, ये किसी के इन्फ्लुएंस में आने वाला नहीं है। साथ ही साथ ये भी कहता था कि राजा को ऑटोक्रेटिक होना चाहिए, मतलब राजा दूसरे पे डिपेंडेंट नहीं होना चाहिए, वो खुद डिसीजन लेना चाहिए। तो एसर्शन वन तो ट्रू है इसका।
सेकेंड रीजन अगर देखें तो he wanted to protect north west frontier against Mongol invasion, तो हाँ ये भी सही है। तो दीवान आरिज बेसिकली इसीलिए दीवान आरिज जो थी वो एक मिलिट्री डिपार्टमेंट थी, वो बलबन के द्वारा ही स्टार्ट किया गया था। तो दीवान आरिज इसीलिए तो बनाया गया था ताकि मंगोल इन्वेजन को काउंटरएक्ट किया जा सके। तो नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर से जो मंगोल अटैक कर रहे थे उसी से कट, मतलब प्रोटेक्ट करने के लिए दीवान आरिज नाम की एक मिलिट्री डिपार्टमेंट बनाई गई थी ताकि इनके मिलिट्री के आर्मी जो भी हो उन्हें थोड़ा और मजबूत किया जा सके। तो ये भी मतलब सही है, लेकिन इन दोनों में कोई रिलेशन नहीं है, तो इसीलिए इसका करेक्ट ऑप्शन सी हो जाएगा। A is true but sorry इसका करेक्ट ऑप्शन बी हो जाएगा। बोथ ए मतलब assertion and reason are true, मतलब असर्शन भी सही है रीजन भी सही है, बट रीजन जो है वो असर्शन का कंप्लीट करेक्ट एक्सप्लेनेशन नहीं है। मतलब ये इसको एक्सप्लेन थोड़ी कर रहा है, मंगोल इन्वेजन के कारण थोड़ी नहीं, अ, मतलब अपने पावर को फर्म स्टेबल और सेंट्रलाइज, सेंट्रलाइज किया अपने गवर्नमेंट को बलबन ने। ये तो मतलब प्रोटेक्ट करना चाहता था, ठीक है ये चाहता था, लेकिन इसका करेक्ट एक्सप्लेनेशन थोड़ी ना है। वो तो खुद को ज़्यादा मतलब अपने पावर को थोड़ा एक्सपेंड करना चाहता था, कंसोलिडेट करना चाहता था, इसलिए अथॉरिटी को अपने हाथ में लिया इसने, मंगोल इन्वेजन के कारण थोड़ी ना लिया। तो इसलिए इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ए भी सही है बी भी सही है, लेकिन इसका करेक्ट एक्सप्लेनेशन नहीं है। तो ये कुछ क्वेश्चंस थे जो स्टेट पीसीएस में पूछे गए। आई होप आपको थोड़ा सही लगा होगा, कॉन्सेप्ट क्लियर हुए होंगे। अब नेक्स्ट वीडियो में हम अलाउद्दीन खिलजी या फिर खिलजी डायनेस्टी के बारे में बात करेंगे, जिसका मेजर पोर्शन मतलब मेजर फोकस अलाउद्दीन खिलजी पे ही रहेगा। तो अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर ले और चैनल को सब्सक्राइब कर ले। Thanks for watching.